Hello friends, welcome back to my channel Sarv Gyan Sampann. आज मैं आपके लिए अनबॉक्स करने के लिए लाया हूँ Zebronics के tower स्पीकर्स, जिसका मॉडल नेम है Zeb seven six double zero B T R U C F. ये एक मॉन्स्टर tower स्पीकर्स है। आ, इसमें सिर्फ दो स्पीकर आते हैं और इसमें क्या क्या है वो मैं बता देता हूँ। ये हर स्पीकर की तरह इसमें भी bluetooth है, यू एस बी है, S D M M C card है, एफ एम है, एट एट इंटू फोर के ड्राइवर है, एट के भी ड्राइवर स्पीकर्स है, फोर के भी है और साथ ही साथ इसमें माइक भी है। दो वायरलेस माइक इसके साथ आ रहे हैं। आप इसे किसी भी बड़े फंक्शंस में या किसी भी ट्वेंटी बाई ट्वेंटी के हॉल में या किसी भी डाइनिंग हॉल में यूज़ कर सकते हो इजीली स्पीकर। इसका साउंड बहुत अच्छा है। मैं इसके अदर स्पेसिफिकेशंस और बता दूँ आपको, थोड़ा पास में से दिखा देता हूँ मैं आपको। मॉडल तो मैंने आपको बता ही दिया था, two point zero multimedia tower speaker कहते हैं इसे, Zeb seven six double zero. Built in amplifier design है इसमें, ideal for P C and audio sources such as V C D, C D, D V D, Bluray and T V etcetera. Magnetically shielded for use without any interference on T V and monitor. इसका मतलब होता है जैसे पहले हम कोई स्पीकर लाते थे, उसके मैग्नेट से हमारे टीवी पे इफेक्ट आता था, उसका कलर चेंज होता था, टीवी ख़राब होने के भी चांसेस होते थे। तो इसमें वैसे स्पीकर नहीं है, इसमें जो स्पीकर्स है वो मैग्नेटेड मैग्नेटिकली शील्डेड है, तो आपके वो सब कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आपको टीवी के कितने भी क्लोज रख सकते हो। स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इसमें है आउटपुट जो पावर है वो फोर्टी what का है इसका, फोर्टी what into two, यानी एक ट्यूटर जो है इसका वो फोर्टी what का है। सब वूफर जो है वो एट इंचज़ के है, टू सब वूफर्स है। ट्विटर जो है one point five into two है और मिड स्पीकर है वो फोर इंटू टू है। आ, आगे U S B S D file support format जो है वो एम पी थ्री और डब्ल्यू एम ए है। थर्टी टू जी बी तक का मेमोरी कार्ड और पेन ड्राइव सपोर्टेड है। इनपुट में आपका सभी है, ऑक्स भी है, एफ एम, bluetooth सब कुछ चलता है इसमें। पावर कंजप्शन वो ओनली फिफ्टी फाइव वाट्स है। प्रोडक्ट का जो डायमेंशंस है वो one forty two into five hundred into three zero seven M M में है। नेट वेट जो इसका है ट्वेल्व के जी है, वेट बहुत है। अगर आप बाइक पे या कभी कहीं लेने जाओ तो प्लीज़ दो बंदे आप जाना, ये एक बंदे से नहीं उठने वाला है। बाकी फंक्शंस आप इसे कभी भी पॉज करके देख सकते हो। एम आर पी और बता दूं मैं आपको, इसकी एम आर पी जो है वो है nine one nine one, nine thousand one hundred ninety one, ये इसकी एम आर पी है। ये आपको इजीली मार्केट में एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास मिल सकता है। आ, स्पीकर मैं आपको अनबॉक्स करके और दिखा देता हूँ।
ये मैंने अनबॉक्स कर लिए हैं स्पीकर्स, आपको थोड़ा क्लोज से दिखा देता हूँ मैं। ये फ्रंट जो पैनल है इसका, आ, ये जो पोर्शंस है ये ग्लॉसी फिनिश में है और इसमें एलईडी लाइट्स हो सकती है। आ, ये सारे कंट्रोल्स दिए हुए हैं, स्टैंड बाई है और volume up down, channel change करने का, मेनू, इनपुट, ये सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। यहाँ पे S D M M C card लगने का ऑप्शन है, यू एस बी लगने का ऑप्शन है, एक्स्ट्रा में आप वायर्ड माइक्स भी लगा सकते हो। आ, ये इसके एट इंच के वूफर है, आ, दो वूफर्स इसमें है फोर इंच के, ये इसके साइड में यहाँ पे है। ये दोनों स्पीकर हो गए, two point zero tower speaker. इसके कंटेंट्स और दिखा दूँ मैं आपको साथ में क्या क्या आया है। आ, ये दो तो माइक है, ये माइक आए हैं, दो माइक हैं। इसमें यहाँ सेल लगेगा, दो सेल लगेंगे डबल ए। इसकी बटन्स है ऑन ऑफ करने की, ऑन करना है, बैटरी का इंडिकेटर भी है इस पर। दो माइक हो गए। ये इसका रिमोट है। ये जो कंट्रोल्स केबल्स है, ये आर सी केबल है एक इसकी, जो आप मोबाइल, कंप्यूटर, पीसी में यूज़ कर सकते हो। ये एफ एम एक्सटेंशन केबल है इसके साथ। ये DVD की केबल है, DVD में अगर आप इनपुट करते हो तो two is to two cable है ये आर सी। दो दो सेल दिए हैं इन्होंने, आ, जो आपके कॉर्डलेस माइक है उसके लिए सेल दिए है साथ में। उसके अलावा आ, इसका यूज़र मैनुअल है। मैंने आपको बेसिक सारे फंक्शंस तो बता ही दिए हैं। इसमें रिमोट के फंक्शंस है और क्या क्या आया है वो सारे फंक्शंस है। पीछे आपको कनेक्शंस कैसे करने हैं वो सारे समझाया हुआ है इसके अंदर। Forty watt into two woofers almost सभी बताया हुआ है, सब वूफर एट इंटू टू सारे फंक्शंस बता दिए मैंने आपको, वही है। आ, इसकी जो bluetooth की रेंज है वो टेन मीटर्स की है।
इसके साथ एक्स्ट्रा में ये स्टैंड ज़रूर आए हैं। स्टैंड भी है जो आप ये जो वूफर्स है, टावर्स है, उसके नीचे आप ये स्टैंड लगा सकते हो। आप चाहो तो स्टिकर से चिपका सकते हो या इसके साथ स्क्रूज आए हैं, ये आप इसे नीचे लगा के एक स्टैंड बना के ताकि नीचे बॉडी पे स्क्रैच ना आए, ये स्टैंड लगा के आप उसको एक थोड़ा सा अलग लुक देख सकते हैं। एक मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ, इस तरह का है। ये आप नीचे प्लेस कर दोगे, ऐसे नीचे लग जाएगा। ये स्क्रू से कर सकते हो आप इसको, इसका लुक चेंज हो जाएगा थोड़ा सा। अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं आपको इसका एक साउंड टेस्ट और करके दिखा देता हूँ, और वीडियो एंड तक देखना। मैं आपको पीछे इनपुट कैसे करने हैं, केबल्स कैसे लगानी है पीछे, वो एंड में बता दूंगा। ये हमने पावर ऑन कर लिया है, आ, इसको स्टैंड बाई बोर्ड से हटा देते हैं। ये ऑन हो गया है, एफ एम मोड में बाय डिफ़ॉल्ट जा रहा है।
Back, back from the dead.
Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking drop. The countdown has just begun. Are you ready?
Yo, we're back from the dead. We're back from the dead.
Hell yeah.
Back, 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 back.
ये इसका माइक है। माइक हम ज़रा टेस्ट कर लेते हैं इसका। मैंने बैटरी लगा दी है और नहीं हो पा रहा है ये। माइक टेस्ट करा देता हूँ मैं आपको। Hello hello hello, mic test mic test, hello. ये इसका माइक है। आ, माइक मैंने ऑफ कर दिया है। आपको सारे फंक्शन समझा दिए हैं। आ, ये जो स्पीकर्स है उसके बारे में बता दिया है। और इसके अलावा आपको कुछ भी जानकारी चाहिए तो प्लीज़ मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर मैंने कुछ मिस कर दिया हो आपको साउंड के बारे में या स्पीकर के बारे में कुछ भी ज़्यादा जानना हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आ, मेरे हिसाब से ये स्पीकर बहुत बढ़िया है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। फोर्टी फोर्टी वाट के स्पीकर्स है और ये आप एल ई डी टीवी के दोनों साइड लगाओगे, थर्टी टू इंच या फोर्टी इंच के एल ई डी टीवी के लिए बहुत अच्छे स्पीकर्स है। या किसी बड़े हॉल में यूज़ कर सकते हो, किसी फंक्शन प्रोग्राम महिला संगीत में यूज़ कर सकते हो, नॉर्मल एक बड़े से हॉल में। इसके अलावा कोई जानकारी चाहिए तो प्लीज़ मुझे बताइए। आ, मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अपने फ्रेंड्स में मेरे चैनल की चर्चा चलाइए। आ, मेरे और भी आगे जो वीडियो आने वाले हैं और इससे पहले जो वीडियो आ चुके हैं प्लीज़ उन्हें ज़रूर देखिए। आ, इसके कंट्रोल्स और बता दूं मैं पीछे आपको कैसे कनेक्ट करना है। आ, ये जो है अदर ट्यूटर है, इस इस दूसरे स्पीकर को जो कनेक्ट करने के लिए ये है केबल, आ, ये आपको कनेक्ट करना है। ये हमने कनेक्ट कर दिया। ये आपकी इनपुट केबल लगानी है जो आपकी ऑक्स केबल होती है उसके लिए। ये एफ एम एंटीना की केबल है एक्सटेंड करने के लिए। ये by default power on off off रहता है, इसे ऑन करना पड़ेगा। आ, ये केबल लेंथ देख लीजिए आप, केबल लेंथ एक रूम के हिसाब से इनाफ है, बहुत बड़ी केबल है ये। चलिए वीडियो यहीं एंड करते हैं। Bye bye.